नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, आपका नई कक्षा में स्वागत दे इस वर्षा छटी कक्षा में आयव हो, आज की परिस्तिती कोरोना से भेवी बन रही है लेकिन इस कोरोना का दर्शे नहीं, बल्कि हमें डढ़ कर सामना करना है घर में रहकर, सुरक्षित रहकर, प्रशासती जो सुविधा हमें दीलाई है, इस सुविधा को यहां सुझाव दिया है कि घर में रहकर हमें प्रगती के और ले जाना है आज में छटी कप्षा की दूसरी कविता केदानान अग्रवाजी की बसती हवा को पढ़ाउंगी जिसके कवी केदानान अग्रवाजे, इनका जनन एक एप्रिंट, 1911 में गुआ, मुर्तु 22 जन इनकी अपूर्वा, आपका आईना, पंख पदवार, पुष्पदी, आम्यू कविता इंजिक, परिचय आपो छायावाजी उनके प्रगतीशीन कभी माने जाते हैं प्रस्तुत कविता, बसंती हवा, मस्ती भरे, शब्धों को द्वारा, हठखलियों का विबरन इस कविता की मात्यत से कभी ने हमें बताया है हवा पैशी है, इहां बसंती हवा का वर्णत क्या है, तो इस कविता इहां बहुत सुहानिया सुंदर है बसंत रुतू, छे रुतों का राजा माना जाता है, और इस छे रुतों का राजा, बसंत, इसकी जो हवा है, वो नीडर है, मस्तु मौला है यहां कभीता के मात्यत से हम कहेंगे और जानीगी पहले कविता में खाटकर आपको सुनाते हूँ, जो जो कविता के तभी तेदानात अगरवाल जी ने अपने शब्दों के माला में हमें फिरोई शब्द है, वहां मैं आपको एक माला में दाकर सुनाओंगे। और फिर इस कविता का सरना अर्था को बताओंगे। हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ, सुनो बात मेरी अनोखी हवा हूँ, बड़ी बाबली हूँ, बड़ी मस्त मौला, नहीं कुछ फिकर हैं, बड़ी दिडर हूँ, जिदर चाहती हूँ, उदर भुमती हूँ, मुसाफिर अजब हूँ, हवा हूँ हवा में, बसंती हवा हूँ, बसंती हवा हूँ, चड़ी पेड़ मां मौला, खपात मचाया, गिविध हम से फिर चड़ी आमूँ पर, उसे भी छपोरा के आवकान में एकूँ, उतर तर धागी में, हर खेत पहूँची, वहा गेवों में, लहर कूब मारी, हवा हूँ हवा में, बसंती हवा हूँ, पहर ओ पहर क्या, आने को पहर तक, इसी में रखी में, ख़़ी देख कर सी, दिये सी शकर सी, मुझे खुब सूझी, हिलाया जुलाया, गिरी पर नकर सी, इसी हर को पा, हिलाई नसर सो, जुलाई नसर सो, हवा हूँ हवा में, बसंती हवा हूँ, बसंती हवा हूँ, प्रस्तुत कविता के मांजर से कवे अधरवात जीने हमें, जीवन पर आधारी तक बसंती हवा का वर्णन इस कविता में लिया हूँ, कवी खता है कि इस कविता में हवा कैशी है, आनोकी है, बावनी है, बावनी का आधा शिधी, सिधी से अपनी धुर में, मस्तमोला का आधा मनमोजी और निडर किसी से डरने वाला नहीं है, फिकर चिंता, किसकी उसको फिकर नहीं है, किसको हवा को और वो निडर है, बड़ी निडर है, जिदर चाहती हूँ, उसका जहां मन करें, वहां वो भूमती है, मुसाफिर या राहगी, मुसाफिर का इसा राहगी, यहां मुसाफिर हवा कैसी मुसाफिर है, आजब है, वहाँ, बसंति हवा है, और फिर हवा करती है, कि वह सब्सम्धुरों के राजा मनने वाले, मुकुट म溜ने भाले हूँ के, छोğ 6 हवा बन Nhann भुई अपने ऩटकटन के बनना कुण फुण करते है, कि वहाँ मस्तपवला है बावुदू फिर वहाँ से वहाँ चट पेड़ पर चड़ी किस पेड़ पर? महुवें के पेड़ पर एक प्रकार का वो ब्रक्ष है मूल सब पेड़ पर वो चड़ी फिर वहाँ के जाके उसने क्या गिया? बहुत थपा थप हिलाया इसको भीलाया बद्वको जो तहलियों पे हरे धरे पत्ते हुथे हैं इसको ये सा हवा के तातत ने अपने जोके से इसको हिलाया और वहाँ से आवाज केशे आई ठपाथो गिरी धंब से फिर वहाँ से वहाँ जोर से नीचे आखे फिर वहां आम के पेड़ पर वहां उसे जोगो रहा हूँ कहां वहां से उसने जोर से हवा आपके तार वहां से अटार नाजर से मारते हुए हवा आपने जोर जोगे हुदेते हुए पेड़ किसके पेड़ पार? आम के पेड़ पर वहां क्या कि उसने क्या किया, इसके कार में कू किया, कार में कू किया, इसका आरत है कि लटखट होकर उसकी शरारत होना उस आनन्दार प्रसन्नता से उसने आंके पेटे उपर चड़के कार में कू किया, फिर वहां से उतर कर भागी, वहां से जल्दी जल्दी वहां से चली ग जो किसानों में नगराया हुए पौधे हैं कुन से जो भीज रहा नाज दे उसका पैडल उसका नाम है गेमू के खेत में वह हवा चेली गई वहां उसने लहर बहुत पारी पूप पारी लहर वहां पे फिर लहर पारी तो जहां हमारा मुद प्रसल्ण होता है सुनरता के और अपशिक होता है वहां हम ज्यादा दर खेलते हैं जो हमारा मुद नहीं लगता वहां हम खेलते नहीं है वहां से हम निकल जाते हैं फिर वहां प्रहर का अर्था प्रहर बहुत समय तक उसने अपना समझ बतित गिया इसमें रडी में वहां पर फेडी रूखी उसका मन उठने जाता अपना मन जहां जाना जाती होना तक उसका मन का समझ नहीं जाती तब तक वहां रूख गई पर उसने क्या देखा अलसी सर्षोंप अलसी का खेत देखा जहां जीसकों कदे लहं के प्रकार कि तैसाएक का खेती के खेती जहां पे ठीजानिंणे लगां अलसी सर्षों की जो आनात का बीद है वहां पे उसके जो फूल है वह ऐसे लगए उसको हवा को सीज कल्शी शीज याने अपना सर पर एक औरत जैसे बदरी लेगी जाती है ना तिर्हन वह जो अलसी सर्षों के फूर है वहां बजरी की तरह गोल मोटर उसको दिख लेए इसको दिख लेए बसंती हवा को फिर उसको नटकट पर नटकट जैसे वह आंके पेड़ कर नटकट की नटकट का उसने कारी किया उसी तरह को कार्या करना चाहती थी कहां पे वहां जहां पर अलसी तिर्हन के प्रकार के जो पौड़े थी खेटी थी उसको फूब सुझी नटकट उसकी शरार सुझी उसको खिलाया जुलाया गीरी लेकिन कल्सी का अब है गगरी वहां पर खेटी में कट्री है। नहीं है लेकिन कभी सी सुझाब ग जरी तो यह पूर्ल की तबन होजय के एंट अकलशी। है वहां हवाके जोखे से इडिए है। फिर उसने चुट को हार मान गया। हार को पा, पाना समझना की, मैं इस कार्य से हार गई, पराजित हो गई, तो इस पराजित कभो कभो निराश हो गई, आप भी देखो, कोई आपकी मन की बात ना समझे, मम्मी आपकी कोई बात नहीं समझ सकती, क्या कोई आपको दिलाती नहीं कोई आपकी चीज बस्तु को, तो तो आको बहुत नाराज हो जाते हों तो उसी तरह है, वहां बालब की तरह नटकट नुढ़ाज हार पाने के बार नाराज हो गई और फिर उसने इस नाराजगी से वहां ओ आछमके उसे को ढराना चाहिए, उसको दियाना चाहिए कि उसको हार गई, और वो शांत से, मासरसो के खेक में चरी गई और फिर वो बदेगी कि मैं हवा हूं और बसंति हवा। प्रस्टूत कविता के मात्यम से मानव की सभाव जो कविता में बताये है यह सवचन्त है यह अपने लिडर्दाज वहां जहां चाहती है उसको कुछ भिकर नहीं है वहां वहां भुंती रहे सामाधिक संदेश्म यहां कि हमें प्राकर्तिक इस अनुभूती करनी चाहिए वहाँ पे वहाँ चले गई हरे गयों वकिक हेतमी तो इसा हमारे प्राकर्तिक संपधाओं को हमें धान में रखते हैं उसका अनन्न लेना चाहिए कोई भी चिंता न तरक्ये हुए कोई भी किसी कारी के लिए निघंता से हमें डप कर उसका साम चाहिए जैसे ही इस उद्धारन हमारी इसी वर्षक्तिक के है जो कोरोणा से हमें दरना देए लेकि सामाधिक सुरख्षिक सोसल डिस्टेस रखते हुए हमें इसी nggakरता से इसका सामना करना जी करना करना चाहिए। जैसे इस उधारन हमारे इसी परष्टतिता है जो कोरोणा से हमें डरना देए। लेकि सामाजित सुरक्षित, सोचल डिस्टन्स रखते हुए हमें इस निड़ता से इसका सामना करना है। मस्तमवला बताया इसका उधारत कि वह अपने घुट में वहां किसी की बार सुनी नहीं जैसे आपका भी बच्चमन ऐसा ही है मस्तमवला। और फिर नटखट किसके नटखट उसकी किसमें सुझी कि वहां पे जहां माम के पेड़ पर उसने कार में तू किया। फिर इस सभाव के वर्णन के पार यहां पर इन ठेराव आ जाता है। मानव प्रफर्दी का इस सभाव के ठेराव में कभी ने इस मांधें से बताया कि हमें क्या कोई जिद हमारे मन के मुताविक हुई तब हमें अनता आता है। लेकिन हमके हमारे मंद्र खिलाब हो जाए कोई गटना या कृति तो हम नाराज हो जाते हैं और उस कारी को वहां पे रुख जाते हैं कारी की गटि को धीमी करते हैं। लेकिन पैड्वच्चों हमें इसमें लगाता हमी प्रगति के ओर सफ़ता के और और प्रत्न करना है। या कभीता है कि कोशिश करेंगे वालों की अलों की हरण कशिद होती, हमेशा कोशिश करो हमें हमारी मंझी जो पराप्त कर सकेए। पर हम तुरा मोनजीर के, जो हमारी मज्दी के इसको हम हसिर करके अपना मुदांचे करके हम जीवन के उस विजिंता को प्राप्त कर सकेंगे और फिर निराशा दे आती है हार पाकर हम निराशा को सम्त होते हैं एक सवब्रण है हमारा लेकिन भावुत्ता को इसमें स्कीलता आनी चाहिए, किसो परिस्तिती में स्कील रहना ने इस परिस्तिती में चंचलता दिखानी है इस हवा के मात्यम से कभी केदानाथ अधरवाजी ने हमें बताया है प्रस्तुत कभीता के जो नए शब्दे सब लिखकर आपको अपने किताब में देखकर लिखना है और भाशाचे और पूरा का स्वाध्या लिखना है इसमें आपको दोन्य बंदल पूपी जो प्राकर्थिक आपदाओं के बचाओं इस पर एक लिखना है इसमें भुकमपा बाड अकार कोई तीन में से एक लिखना है और दूसरी आपको मन में जो कोई कभीता का सुझाओ या बजबच से कोई आपको पसंदिता एक कभीता है जो कभी आपको दोनपसंद है वो भी एक लिखकर आपको कुझे दिखानी है और फिर प्राकर्तित संपदाव को हमें सुरक्षित करना है इस अप्रतीम सुनदर्दा को ध्यां रखते ह후े हवा की अवशक्ता हमारे जीवन में क्या है मदो rouकुर्ण क्या है यहां परिजी सबको करा ना है करवाना है प्रकर्टी के प्राकर्टी तो दिये हो को हमें जानना है और अपने जीवन में इंदारना है कम से कम जीवन में साथ प्रक्षित पौदे नगाना है ये पौदे पानी में सीच कर इसको बड़ा करना है और ही सीच पाउदे को पेड़ में रुपादीर करके इसको सीच करिस्थ दर सुरक्षित शुरक्षित तो रखना है और इसकी फल खाले है इसका आरशा है ति इसको बढ़ा-बड़ा शुकर करके हमें पीसरोत अच्छे तुम कल के जिम्मेदार नादरीक हो, यहां संदेश इस कविता के कमाड्यम से हमें बिलता है कि प्राकर्दिक आपवदाओं से बच्चाओ, आप उपाय क्या करने चाहिए, हमें जीवर में कैसे उसको उतारना चाहिए, हमें संतुलनाव सवर्धर के जिम्मेदारी डालनी है, क्यों? क्योंकि आज इस कोरोना के सिति में प्रदुशन और शित्ता हवा यह कोनों है, प्रदुशन का हवा शित्तन होने के कारण हमें हवा का मत्वप पता चलता है, बिसंति हवा इसी का उधारन देकर आपको यह कविता अप्रतिक सुन्दर्दा और नटकर्ड यह कविता के मात्यम से हमें बसंति हवा का संदेश मिलता है, प्रतुत कविता के मात्यम से आपको इस कविता का पूरा पठर करके इस कविता को लिखना हएं बादीककर जो सामदे, आपको स्वया-घ्रद के लिए, जो नीचे दिए चित्रा है, आपके प्रश्ट क्रमान को चाथ, इसमें सबी चित्रा आपको लिका लिएगा, और पूरे चित्रा में रंब भरकर आपों इस चित्रा के अविचार बते लिए, इसका बर्नन करो, प्रस् कर दो कर दो कर दो